चलेंगे भक्तामर स्तोत्र की ओर। उन्हीं ऋषभदेव भगवान के गुणगान में, जिनका अक्षय तृतीया पर्व आप सब कल मनाने जा रहे हैं। बड़ी श्रद्धा के साथ हाथ जोड़ करके 45 नंबर का श्लोक बोलेंगे आज। उद्भूत भीषण जलोदर भार भुग्ना शोच्यां दशामुपगताश्च्युत जीविताशा। त्वत्पाद पंकज रजोमृत दिग्ध देहा मर्त्या भवन्ति मकरध्वज तुल्य रूपा। नमोस्तु। महाव्याधि विनाशक। इस श्लोक का एक एक शब्द आचार्य श्री मानतुंग स्वामी ने बहुत ही भावों से रखा है। एक एक शब्द के अंदर अचिंत शक्ति भरी होती है। क्या कहते हैं आचार्य देव? उद्भूत भीषण जलोदर भार भुगना, अर्थात जिनके शरीर के अंदर महान भयंकर जलोदर जैसे भयानक रोग उत्पन्न हो गए हैं, उसके कारण वे बहुत दुखी हैं। रोग से वैसे भी दुखी हो जाते हैं और भयंकर रोग कोई आ जाए, असाध्य रोग आ जाए, उससे प्राप्त दुख से जो महान दुखी हैं, शोच्याम दशाम उपगता उपगतांश्च्युत जीविताशा, क्या करते हैं तो वे सोच को जब प्राप्त होते हैं और जीवन की आशा को भी छोड़ देते हैं, मौत उनके सामने दिख रही होती है, ऐसे भव्य प्राणियों को भी मर्त्याह, मर्त्या माने मनुष्य लोक में रहने वाले मनुष्य गण, ऐसे उन मनुष्यों के लिए तत्पाद पंकज रजोमृत दिग्ध देहा, आपके हे भगवान आपकी चरण कमलों की धूली रूपी अमृत से जब वे अपने शरीर को लिप्त कर लेते हैं तो मकरध्वज तुल्य रूपा भवंती, कामदेव के समान सुंदर रूप वाले हो जाते हैं, अर्थात सुंदर हो जाते हैं, रोग उनके समाप्त हो जाते हैं, निरोगी और स्वस्थ होकर के वे अपने जीवन को व्यतीत करते हैं। ये भगवान के नाम मंत्र की शक्ति बताई। आपको जानना है, एक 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 स्वर, एक एक व्यंजन में, एक अनुस्वार में, एक विसर्ग में भी इतनी शक्ति होती है कि इन अक्षरों की शक्ति को जब श्लोक के रूप में पिरो दिया जाता है, फिर वे अपनी शक्ति को विशेष रूप में रूप में प्रदर्शित करते हैं। ये सब छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन आचार्य पूज्यपाद स्वामी के शब्दों को जानिए।
यत्र भावः शिवम दत्ते द्यौ कियत् दूरवर्तिनी यो नयत्याशु गव्युतिम क्रोसार्धे किम ससीदति। यानी जो भाव जिनेन्द्र भगवान के चरणों को अपने हृदय में धारण करके जो भाव उत्तम शुद्ध परिणाम शिवम दत्ते मोक्ष को प्राप्त करा देते हैं, द्यौ कियत दूरवर्तिनी, उससे स्वर्ग को प्राप्त कर लेना कौन सी बड़ी बात है? स्वर्ग तो अपने आप मिल ही जाएगा। जब वो मोक्ष प्राप्त करा देते हैं तो स्वर्ग अपने आप मिल जाएगा। तो उसके लिए उदाहरण दिया कि यो नयत्याशु गव्यूतिम, जो आपकी शारीरिक शक्ति जो है दो कोस तक आपको ले जाने में समर्थ है, तो क्रोसार्धे किम ससीदति, आधा कोस ले जाने में सक्षम क्यों नहीं होगा? जो बड़ी बड़ी तपस्या कर लेते हैं उनके सामने छोटी तपस्या क्या मायने रखती है? अर्थात भगवान के नाम मंत्र का स्मरण मोक्ष तक को प्राप्त कराने में समर्थ है। तो ऐसे छोटे मोटे रोग, संसार के रोग दूर हो जाएं, कष्ट दूर हो जाएं भव्यात्माओं की, उनकी कोई ऐसी खास बात नहीं है। अर्थात ये तो हो ही सकते हैं। अरे एक आचार्य शांति सागर महाराज जो इसी युग के थे, हम चौथे काल की बात छोड़ दें, इसी युग के शांति सागर महाराज, उनकी तपस्या के अंदर इतनी शक्ति थी कि उन्होंने जहाँ चरण धोए और उनके चरण धोए हुए जल से किसी व्यक्ति ने अपने शरीर की मालिश कर लिया, यानी शरीर में खूब लगा लिया और उसका कुष्ठ रोग दूर हो गया। ये सब आप आचार्य शांति सागर स्मृति ग्रंथ, चारित्र चक्रवर्ती, इन पुस्तकों को पढ़िए तो आपको लगेगा कि आज भी तपस्या के अंदर, भगवान के नाम के अंदर कितनी बड़ी शक्ति है।